नमस्कार दोस्तों, मैं विजय आप सभी का हमारे YouTube channel chart trade पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो के अंदर हम एक ऐसे स्टॉक की एनालिसिस करने वाले हैं। उस स्टॉक के अंदर यहाँ पे एक chart pattern बना है जिसको हम यहाँ पे डबल बॉटम chart pattern कहते हैं और उस स्टॉक के अंदर आज यहाँ पे breakout होता हुआ नजर आया है। तो उस स्टॉक की हम पांच टाइप में एनालिसिस करने वाले हैं। तो देखिए, खरीदारी बिकवाली करने की कोई राय नहीं है, जो भी कुछ आपको करना है भैया अपने वित्तीय सलाहकार की राय लेकर कर सकते हैं। मैं सिर्फ एजुकेशन के मकसद से इस वीडियो को बना रहा हूँ। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम यहाँ पे chart pattern की एनालिसिस करने वाले हैं कि इस स्टॉक के अंदर यहाँ पे किस तरह का chart pattern बना है और कौन सी ट्रेंड लाइन आ रही थी जिसका breakout भी इसने दिया है। उसके बाद हम यहाँ पे एक moving average की एनालिसिस करने वाले हैं, क्योंकि ये जो moving average है इसका ये बार बार सपोर्ट ले रहा था और इस बार जो दोनों बॉटम बने ना, वो दोनों बॉटम हमारे इसी moving average के पास में बने। इसके बाद हम यहाँ पे देखिए फिबोनाची की एनालिसिस करने वाले हैं, क्योंकि जो फिबोनाची का महत्वपूर्ण रेशियो है जिसको गोल्डन रेशियो कहते हैं, ठीक उसी का ही यहाँ पे सपोर्ट लेके हमारा स्टॉक ऊपर गया है। इसके बाद हम यहाँ पे इसके सपोर्ट व रेजिस्टेंस देखने वाले हैं कि क्या सपोर्ट है, क्या रेजिस्टेंस है, किस तरह से जो पहले सपोर्ट बन रहा था वो बाद में रेजिस्टेंस बना है। और अंत में हम इसके target देखेंगे कि क्या target आ सकते हैं और आपका कौन सा stop loss होगा जो यहाँ पे हिट नहीं हो सकता, या आपको कौन सा stop loss रखना होगा। तो चलिए जानते हैं कौन सा स्टॉक है जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो देखिए दोस्तों, स्टॉक का नाम है राइट्स लिमिटेड का, एक रेलवे स्टॉक है और आज के इस गिरावट वाले मार्केट में भी यहाँ पे राइट्स लगभग 6% यहाँ पे ऊपर था। अब सबसे अच्छी चीज क्या है इसमें, डिविडेंड यील्ड। यहाँ पे डिविडेंड यील्ड आपको दिखाई दे रही होगी, लगभग साढ़े चार प्रतिशत की हमको राइट्स के अंदर डिविडेंड यील्ड मिलती है। अरे भैया, इतना अच्छा स्टॉक ग्रोथ कर रहा है, पैसे बना के भी दे रहा है और साथ में आपको डिविडेंड भी मिल रहा है, वो भी साढ़े चार परसेंट का, तो सोने पे सुहागा साबित हो रहा है। यहाँ पे अगर हम कर्ज की बात करेंगे तो कंपनी एक तरह से बुरी तरह से कर्ज मुक्त कंपनी है। सिर्फ 6.65 करोड़ रुपए का कर्ज है जिसको आप ना के बराबर यहाँ पे समझ सकते हैं। और प्रमोटर की होल्डिंग इसमें 72 पॉइंट यहाँ पे 2 है। तो फंडामेंटल अच्छे हैं कंपनी के, कर्ज मुक्त कंपनी है, साढ़े चार परसेंट की डिविडेंड यील्ड है, इससे अच्छा हमको और क्या हो सकता है। अब चलते हैं चार्ट पे और चल के इसकी एनालिसिस करते हैं। अब हम यहाँ पे chart pattern की बात करने वाले हैं कि राइट्स के अंदर कौन सा chart pattern बना है। अब यहाँ पे अगर हम हाई की बात करेंगे, ये हाई था हमारे पास नवंबर के अंदर और जो हाई था वो था चार सौ तीस रुपये का। इसके बाद यहाँ पे गिरावट आई और ये देखिए तीन सौ दस रुपये पे हमारा पहला बॉटम बना और ये हमारे पास नेकलाइन है 365 की। सेकंड बॉटम फिर से इस 310 के लेवल के आसपास बना है। तो इस तरह से डे चार्ट के ऊपर हमारा राइट्स के अंदर पहला बॉटम, यहाँ पे नेकलाइन, ये सेकंड बॉटम और इस तरह से हमको ये double bottom chart pattern rights के अंदर बनता हुआ नजर आया है। जो नेकलाइन है हमारी वो है यहाँ पे 365 की और आज का क्लोजिंग भाव है 369 का। तो इस तरह से breakout हुआ है और ये जो breakout हुआ वो देखिए यहाँ पे इस वॉल्यूम के साथ में भी हुआ है।
और एक चीज यहाँ पे क्या है कि जो नेकलाइन बन रही है ना 365 की, ये वाली नेकलाइन, ये इससे पहले यहाँ पे स्ट्रॉन्ग देखिए यहाँ पे रेजिस्टेंस भी बन रहा है। अगर आप यहाँ पे चार्ट पे देखेंगे ना तो यहाँ पे देखो स्ट्रॉन्ग इस सपोर्ट था हमारे पास में, जब सपोर्ट ब्रेक हो गया तो यहाँ पे नेकलाइन स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बनी है और जिसका भी breakout यहाँ पे हमको देता हुआ नजर आ रहा है। तो इस तरह से अगर हम पूरे chart pattern की बात करेंगे तो हमको यहाँ पे एक rounding bottom chart pattern rights के अंदर बनता हुआ नजर आ रहा है और इस राउंडिंग बॉटम के एकदम बॉटम के अंदर हमको यहाँ पे डबल बॉटम chart pattern बना है। अब हम यहाँ पे moving average की एनालिसिस करने वाले हैं। तो देखिए चार्ट के अंदर आपको यहाँ पे ग्रीन कलर की ये वाली जो लाइन नजर आ रही है, ये हम डे चार्ट देख रहे हैं। डे चार्ट पे ये हमारे पास में 200 ईएमए है। अब इस 200 ईएमए का देखेंगे ना तो जब स्टॉक पहली बार जब 430 के हाई से गिरता हुआ नजर आया, ये पहला बॉटम बना है ना, ठीक इस 200 ईएमए का यहाँ पे इसने सपोर्ट लिया है। स्टॉक ऊपर गया, तीन सौ पैंसठ रुपए का इसका रेजिस्टेंस लिया। रेजिस्टेंस के बाद जब दोबारा गिरा है ना तो यहाँ पे देखेंगे तो ये 200 ईएमए का इसने यहाँ पे फिर से यहाँ पे हमारे पास सपोर्ट लिया है। तो इस तरह से जो 200 ईएमए है वो राइट्स के लिए अच्छा सपोर्ट का काम कर रही है। राइट्स का स्टॉक ठीक इस 200 ईएमए से ही वापस ऊपर जाता है। और सबसे अच्छी बात क्या देखने को मिल रही है कि जो हमारे डबल बॉटम का जो पहला बॉटम है वो भी हमारा 200 ईएमए के पास, जो सेकंड बॉटम है वो भी हमारा 200 ईएमए के सपोर्ट के साथ में बना है। तो इस तरह से यहाँ पे जो 200 डे का moving average है वो इसके लिए अच्छा सपोर्ट का काम कर रहा है। अब हम यहाँ पे फिबोनाची की एनालिसिस करने वाले हैं। देखिए मैंने चार्ट को वीकली कर दिया। वीकली क्यों किया? ताकि ये फिबोनाची है ना वो आपको अच्छी तरह से चार्ट में नजर आ जाए। मैं यहाँ पे डे चार्ट पे भी दिखा सकता था, लेकिन थोड़ी और आपको अच्छी नजर आए यहाँ पे जो सपोर्ट है फिबोनाची का गोल्डन रेशियो का, वो इसलिए मैंने वीकली चार्ट कर दिया है। देखिए सपोर्ट तो आपको डे चार्ट के ऊपर भी ये 310 के लेवल के मिल रहा है, वीकली पे भी मिल रहा है। अब यहाँ पे ये हमने जो ट्रेंड स्टार्ट हुआ था 220 के आसपास से, यहाँ से फिबोनाची लगाई है, हाई था हमारे पास में 430 रुपए का। अब आपको मैंने पहले ही बता रखा है जो गोल्डन रेशियो होता है वो 0.618 का लेवल होता है। तो यहाँ पे देखेंगे वो लेवल हमारे पास में जो आ रहा है इसका तीन सौ पांच रुपए का आ रहा है गोल्डन रेशियो का, है ना। और जो हमारा सपोर्ट बना है वीकली चार्ट पे देख रहे हो वो भी ठीक इस गोल्डन रेशियो के लेवल का ही इसने सपोर्ट लिया है। तो इस तरह से यहाँ पे एक moving average का यहाँ पे सपोर्ट लिया, साथ में यहाँ पे सोने पे सुहागा क्या साबित हुआ कि हमारा फिबोनाची का गोल्डन रेशियो का भी इसी लेवल पे 310 के आसपास यहाँ पे सपोर्ट लेता हुआ नजर आया है। तो मुझे तो लगता नहीं भाई कि राइट्स स्टॉक के अंदर ये 310 के नीचे हमको जाने वाला है। अच्छा खासा तगड़ा सपोर्ट बन के हमको राइट्स के लिए long term में नजर आएगा। अब हम यहाँ पे सपोर्ट व रेजिस्टेंस की बात करने वाले हैं कि राइट्स के अंदर सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या है। अब इस चार्ट को देखेंगे ना तो ये 2020 से इस लेवल का यहाँ पे ये रेजिस्टेंस लिया हमारे पास में एक बार, 2022 के अंदर यहाँ पे देखिए एक रेजिस्टेंस ये रहा और अभी अक्टूबर 2022 के अंदर एक रेजिस्टेंस ये रहा। तो इस तरह से ये जो लेवल है तीन सौ रुपये के आसपास का, ठीक है, पाँच दस पॉइंट प्लस माइनस ऊपर नीचे हो सकता है। मैं राउंड फिगर में यहाँ पे 300 लेवल को मान के चलूंगा। तो इस 300 का लेवल है वो तगड़ा यहाँ पे रेजिस्टेंस था हमारे राइट्स के लिए, ठीक है। यहाँ पे तीन बार इसने रेजिस्टेंस लिया और अब इस लेवल का देखिए ये हमारे पास breakout रहा।
अब स्ट्रॉन्ग breakout क्या होगा कि सब स्टॉक है ना, वो breakout के बाद एक बार उसको रिटेस्ट करने के लिए आना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि राइट्स का स्टॉक 430 का हाई लगाने के बाद में ठीक इसी लेवल का यहाँ पे डे चार्ट देखा हमने, डबल बॉटम बना था, इसी का यहाँ पे इसने रेजिस्टेंस का यहाँ पे रिटेस्ट कर लिया है। तो अब यहाँ पे मैंने पहले भी कहा था कि मुझे लगता नहीं राइट्स का स्टॉक इस तीन सौ दस रुपये के नीचे जाने वाला है। तो देखिए long term के अंदर खरीदारी करना चाहते हो, इस तीन सौ रुपये के क्लोजिंग बेसिस का एसएल रखो और होल्ड करो राइट्स के स्टॉक को, अच्छा यहाँ पे long term में आपको पैसे बना के दे सकता है, है ना। तो इस तरह से हमने support व रेजिस्टेंस जाना। साथ में अभी हमने जब डे चार्ट पे देखा था ना, तो जो हमारा नेकलाइन आ रहा था वो भी इसके लिए एक अच्छा support व रेजिस्टेंस बन के आया है। अब हमने नेकलाइन वाला रेजिस्टेंस का एरिया लगा चुके हैं, यहाँ पे आपको नजर आ रहा होगा स्ट्रॉन्ग support, support ब्रेक हुआ तो ये रेजिस्टेंस बनाए और जिसका breakout यहाँ पे हो चुका है। ठीक है, तो आज का जो हाई है ना वो बहुत ही महत्वपूर्ण हमारे लिए। आज के हाई के ऊपर निकलने के बाद ही आपको एंट्री लेने के बारे में सोचना है। मैं target की बात करूंगा, जो पहला target हमको जहां से इसका हाई था चार सौ तीस रुपए का, क्योंकि यहाँ पे राउंडिंग बॉटम पैटर्न बन रहा है, तो चार सौ तीस रुपए का हमारा इसके अंदर पहला target होगा। चार सौ तीस जब हो जाएगा तो दोबारा रिव्यू करेंगे स्टॉक को। एसएल क्या बनता है, तो देखिए भाई, अगर आप चाहते हैं आपका stop loss हिट ना हो, आप long term के लिए खरीदारी करना चाहते हो, तो मैं आपसे ये कहूंगा कि इस एरिया का आपको यहाँ पे एसएल लगाना है क्लोजिंग बेसिस का। मार्केट के अंदर कितनी भी गिरावट आ जाए निफ्टी हमारी, लेकिन मुझे लगता नहीं कि राइट्स का स्टॉक इस लेवल के नीचे जा सकता है। अगर आप short term के लिए खरीदारी करना चाहते हैं तो फिर मैं आपको राय दूंगा कि ये जो हमारे पास लेवल है तीन सौ चालीस रुपए का, तीन सौ चालीस रुपए के एसएल के साथ आपको इस स्टॉक को होल्ड करना है। चार सौ तीस रुपए का आपका इसमें पहला target रहेगा। तो इस तरह से हमने राइट्स के स्टॉक की एनालिसिस करी है और उम्मीद करता हूं ऐसी एनालिसिस आपको जरूर पसंद आई होगी। चाहते हैं आप और भी स्टॉक की मैं ऐसी एनालिसिस करूं, जल्दी से वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। TELEGRAM CHANNEL का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वह जाके आप ज्वाइन हो सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं आज का वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। DISCLAIMER फिर दे रहा हूं दोस्तों, ये वीडियो सिर्फ एक एजुकेशन के मकसद से, खरीदारी बिकवाली करने की कोई राय नहीं है मेरी। जो भी कुछ आपको करना है अपने वित्तीय सलाहकार की राय लेकर आप कर सकते हैं।